नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे tractor choice YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की शानदार वीडियो पर हम लोग रिव्यू करेंगे महिंद्रा 605 di-i di-i जो कि आपको पता ही होगा arjun novo सीरीज में आता है। और दोस्तों ये जो मॉडल है ये डी एक्स डीलक्स मॉडल है। और दोस्तों क्या शानदार लुक है इसका, आप देखिए एक बार, इतना शानदार ट्रैक्टर है। और ग्राफिक्स का आप देख सकते हो, काफ़ी शानदार काम इस पे किया गया है। पूरा ट्रैक्टर आप लुक वाइज देखिए कितना शानदार है। और चलिए अब इस स्पेक्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर टूल किट आपको देखने को मिल जाएगी और दो फुट स्टेप आपको ऊपर चढ़ने के लिए मिल जाएंगे, क्योंकि ट्रैक्टर काफ़ी ऊंचा है। यहाँ पर आप इसका मडगार्ड अगर देख रहे हो तो मडगार्ड आप एक बार देखिए कितना चौड़ा मडगार्ड इसमें आपको देखने को मिल रहा है मिल रहा है। और ये जो सिल्वर कलर की आप पट्टी देख रहे हैं ये पीछे तक जाती है, तो सिल्वर का भी का, काफ़ी अच्छा काम किया गया है। फ्रंट में भी आप यहाँ पर देख रहे हो सिल्वर कलर की फिनिशिंग, यहाँ पर भी आपको जाली दी गई है और आगे भी इसमें सेम यही जाली पैटर्न दिया गया है। अब इसके इंजन के बारे में भी हम बात करेंगे, उससे पहले इसका हुड ओपन करके देखते हैं कि हम अंदर क्या-क्या देखने को मिलने वाला है। तो अब एक सिंगल क्लिक में इसका हुड ओपन हो जाता है और इसमें आपको दो पंप दिए गए हैं हुड ओपन करने के लिए। अब इसके इंजन के बारे में बात करेंगे तो इसके अंदर आपको चार सिलेंडर इंजन मिलता है जो कि 57 एचपी कैटेगरी में आता है। और दोस्तों इसके अंदर आपको पैंतीस सौ इकतीस सीसी का इंजन मिलता है। आरपीएम इसमें दो हज़ार इक्कीस सौ का आरपीएम इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाला है। और ड्राई टाइप आपको इसके अंदर एयर क्लीनर मिल जाएगा। आप चढ़िए, अब अब चढ़ते हैं इस ट्रैक्टर के ऊपर। तो ऊपर चढ़ते ही एक चीज़ जो दिखती है इस ट्रैक्टर में वो दिखती है इसके अंदर स्पेस। स्पेस काफ़ी ज़्यादा है और इसमें आपको मीटर दिया गया है, ये देख सकते हो। तो ये आपको मैकेनिकल और डिजिटल दोनों मीटर इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाला है। और इस तरफ इसके गियर्स आपको मैं दिखा देता हूँ। तो इसमें आपको लो और हैवी और मीडियम गियर इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। इधर आपको इसमें कुल पांच गियर मिल जाएंगे, एक दो और ये तीन और ये चौथा और ये पांचवा और ये रिवर्स। तो ये देख लीजिए आप। और इधर आपके लिफ्ट के कंट्रोल हो जाएंगे। और ये देखिए इसमें सारा कुछ बड़ा व्यवस्थित ही दिया गया है। पीछे से आप देखिए, पीछे से इसका लुक ऐसा दिखता है। ट्रैक्टर ऊपर से काफ़ी ऊंचा है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लाइट्स के कंट्रोल, इंडिकेटर्स के कंट्रोल और हॉर्न आपको इस साइड देखने को मिल जाएगा। और ये देख सकते हो इसके अंदर आपको ब्रेक्स मिलते हैं। तो ब्रेक्स इस ट्रैक्टर के अंदर आपको oil immerse multiplate disc brake इस ट्रैक्टर के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। और इसके अंदर आपको डुअल क्लच देखने को मिलने वाला है। और नीचे आप देखिए स्पेस काफ़ी बढ़िया है इस ट्रैक्टर में। इधर आप देखोगे तो पीटीओ के कंट्रोल इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये देख सकते हो इसमें सारा पीटीओ कंट्रोल। यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिया गया है। और ऊपर से मैं आपको दिखाना चाहूँ स्पेस कितनी इस ट्रैक्टर में, तो ये देखिए आराम से इसमें आप साइड में भी बैठ सकते हैं। ये देखिए और अब अब हम ये देखिए, यहाँ से अगर आप देखोगे ट्रैक्टर काफ़ी ऊंचा दिखता है। ये देखिए, इस तरफ से भी आपको बताते हैं, नीचे आपको स्पेस काफ़ी अच्छी दी गई है, मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर। और अब अब इसके नीचे भी हम उतर कर देखते हैं और टायर्स के बारे में बात करेंगे। इसके टायर से पहले एक चीज़ मैं यहाँ पर नोटिस कर रहा हूँ, इसमें यहाँ पर नीचे आप देख रहे हो मेट्स है, मेट्स लगाई गई है, तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे। रबड़ की मेट इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। साइड लुक आप देख लीजिए ट्रैक्टर का, ये इसमें साइड लुक आपको देखने को मिल रहा है, ये देख सकते हो। इसमें भी आपको जाली लगाई गई है। तो ट्रैक्टर का ओवरऑल लुक काफ़ी शानदार दिख रहा है मेरे हिसाब से। तो मैं अगर बताऊं आपको इसका फ्रंट टायर मैं आपको बताना चाहूँगा, तो अगर आप इसका फ्रंट टायर देख रहे हैं तो इसमें आपको सात पचास सोलह का फ्रंट टायर आपको फ्रंट में इस ट्रैक्टर के अंदर मिलने वाला है, जो कि एम आर एफ का टायर है, ये देख सकते हो। और अब बैक का टायर हम चलते हैं तो बैक के टायर भी आप देख सकते हो, इसमें आपको बैक टायर सोलह नौ अट्ठाईस के मिलने वाले हैं, ये देखिए। और ओवरऑल ट्रैक्टर अगर मैं आपको पीछे से दिखाऊं तो ये देखिए, इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी बाईस सौ के जी की है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और पी टी ओ एच पी भी काफ़ी बढ़िया है, जो कि 48.5 की पी टी ओ एच पी इस ट्रैक्टर के अंदर आपको देखने को मिलने वाली है। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। और पीछे से आप इस ट्रैक्टर का लुक देख लीजिए, पीछे से भी काफ़ी ज़बरदस्त दिखता है और बहुत बड़ा ट्रैक्टर है। अगर आप इसे रियलिटी में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितना ऊंचा ट्रैक्टर है, ये देखिए। और इस तरफ से भी आपको मैं पूरा लुक बता देता हूँ, लगभग लगभग ट्रैक्टर का काफ़ी शानदार लुक इसमें आपको देखने को मिलने वाला है। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर आपको कुल 15 गियर और तीन रिवर्स मिल जाएंगे, 15 फॉरवर्ड और तीन रिवर्स गियर देखने को मिल जाएंगे। और ये 33 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आगे भाग सकता है और पीछे सत्रह सत्रह किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ये रिवर्स जा सकता है। तो कितनी स्पीड है आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं इस ट्रैक्टर की। और दोस्तों इस ट्रैक्टर के इसके साथ आपको दो साल 2000 घंटे की वारंटी मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर की कीमत स्टार्ट होती है सात लाख अस्सी हज़ार से आठ लाख साठ हज़ार तक। तो दोस्तों ये यहाँ तक आपको मिल जाएगा। एक शोरूम कीमत मैंने इस ट्रैक्टर की आपको बता दी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मैं मिलता हूँ हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।